हरे कृष्णा मेरे प्यारे दोस्तों, आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो वेलकम है आपका मेरी नई वीडियो में। आज की वीडियो में कुछ ऐसे ही चमत्कार के बारे में मैं बताने वाली हूँ, लेकिन उससे पहले जो लोग मेरी वीडियो में नए हैं उनके लिए मैं एक बात कहना चाहूंगी। जैसा कि आप जानते हैं कि हनुमान जी सबसे बड़े राम भक्त हैं। उनके बारे में हम अक्सर बातें सुनते हैं कि वो कैसे अपने भक्तों का कल्याण करते हैं। जब भी हम इनके किसी भी भक्त से बात करते हैं, वो अपना एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर करते हैं कि उन्हें कब, जैसे कहते हैं ना कि पूजा पाठ कर रहे हैं, लेकिन उन्हें कब ऐसा महसूस हुआ कि हाँ हनुमान जी ने एक्चुअली में उनकी बात सुनी और उनके लिए कुछ उनकी समस्याएं सुलझाई। अगर आप देखेंगे इंडिया में इतने सारे हनुमान मंदिर हैं और हनुमान मंदिर के आसपास बंदर बहुत इकट्ठे होते हैं। क्या आप इसके पीछे रीजन जानते हैं? क्योंकि कहा जाता है कि बंदरों के अंदर मतलब हनुमान जी बसते हैं, वानर उनको बहुत प्रिय है। तो जहां पर भी आप देखते हैं कि हनुमान मंदिर है, वहां पर बहुत सारे वानर होते हैं। ऐसी बहुत सारी कहानियां हैं, छोटी-छोटी बड़ी-बड़ी, जो हमें ये प्रूव कर देती है कि हनुमान जी आज भी हमारे आसपास ही रहते हैं, सिर्फ हमें उनको बुलाने की ही देर है। तो चलिए देर ना करते हुए मैं अपनी कहानी शुरू करती हूँ, जो रिसेंट में मैं अपनी एक फ्रेंड संगीता से मिली और उसने मुझे ये स्टोरी बताई जो उसकी एक कजन की थी। कजन की कहानी शुरू होती है। जो पर्सन थी वो रहती थी चंडीगढ़ में। कहानी ये थी कि आप जैसे कि जानते हैं कि ये फागुन का महीना चल रहा है, ऐसा ही कोई महीना था, मतलब एग्जैक्टली मैं, क्योंकि ये उनको भी बहुत टाइम हो गया, ये जैसे कहते हैं ना किस्से याद करते हुए कई बार हम मंथ वगैरह थोड़ा भूल जाते हैं। तो वो बताती है कि आ, कोई महीना जैसे नॉर्मल चल रहा था, जैसे फागुन के महीने को हम बहुत ही टफ कहते हैं कि ऐसे छोटे बच्चों को नहीं निकलना चाहिए जो जिनके अभी कटिंग नहीं हुई है, पहला बाल नहीं मुंडन हुआ है। तो ऐसे ही कुछ था उनके साथ। वो अपना वो निकली बाहर, शायद हो सकता है जैसे हम ये सब बातें सोचते हैं कि ये हो सकता है वैसे, क्योंकि हमें एक्चुअली में ये पता नहीं होता कि लोगों के साथ ऐसा क्या हुआ कि उनको किसी प्रॉब्लम ने जकड़ लिया। तो क्या होता है, कहीं से वो घूम के आई, घूम के आने के बाद डे वन में पहले दिन उनकी बॉडी में पेन होना शुरू हुआ। तो उन्होंने जैसे मस्कुलर पेन होता है, उन्होंने यही सोचा कि शायद ये मस्कुलर पेन है। फिर दूसरे तीसरे दिन में वो मस्कुलर पेन इतना बढ़ गया कि जो उनकी जो फिंगर्स थी ना, वो मतलब आप ये लगा लीजिए, वो जैसे ही फिंगर्स है ना, वो उसको ऐसे मोड़ मोड़ भी नहीं सकती थी, मुट्ठी बंद नहीं कर पाती थी, इतना पेन होता था उनके हाथों में। और धीरे धीरे जो उनकी फैमिली ने उनको देखकर महसूस किया, वो ये देखा कि जैसे ही रात का टाइम होता है, समय मतलब शाम का टाइम होता है ना, वो अजीब अजीब हरकतें करने लगती थी।
कभी वो ज़मीन पे लेट जाती थी, कभी वो ऐसी अननेचुरल चीज़ें माँगती थी जो अपने टाइम में उसने कभी खाई ही नहीं है। जैसे कि मान लो कोई बंदा ब्रोकली पसंद नहीं करता, तो जो उनकी अ, कज़न थी वो क्या करती थी, वो ऐसी चीज़ें माँगने लगी थी जो शायद उन्होंने कभी खाई ही नहीं है और कभी माँगी भी नहीं है। तो ऐसे-ऐसे 1 डेढ़ हफ्ता निकल गया, लेकिन जब अ, टाइम निकलने लगा 10 दिनों के बाद फैमिली को लगा कि कुछ तो प्रॉब्लम है, उनको लेकर पंडित जी के पास गए। जैसे कि हम मन मतलब ऐसा नहीं है डॉक्टर के पास नहीं गए, डॉक्टर के पास भी गए लेकिन उनकी सारी मतलब जो रिपोर्ट्स थी वो नॉर्मल थी। अब प्रॉब्लम लोकेट कैसे करें क्योंकि रिपोर्ट्स अगर डॉक्टर है, डॉक्टर तो रिपोर्ट्स पे जाएगा, तो जो उनकी रिपोर्ट्स नॉर्मल थी, तो अब फैमिली परेशानी होने लगी है, चलो रिपोर्ट्स नॉर्मल है तो ये इतना एबनॉर्मल बिहेव क्यों कर रही है? अब ऐसा ही हुआ, उसके बाद उसके बाद फैमिली ने अ, मंदिर लेके गए, तो मंदिर में पंडित जी बताते हैं कि हो सकता है, हम ये सोच सकते हैं कि या तो उन्होंने चौराया टाइप जो होता है ना जिसके 4 मुँह होते हैं वो लाँघा है, या कहते हैं कि किसी कपड़े को लाँघना नहीं चाहिए, या किसी नींबू वगैरह जैसे आपने देखा है, देखिए ऐसा नहीं है ये सब चीज़ें नहीं होती है, ये बिल्कुल होती हैं कि या तो उन्होंने किसी लेमन वगैरह पे पैर रख के मतलब आगे बढ़ गई हैं, जिसकी वजह से कोई बाहरी शक्ति ने उनको काबू में कर लिया है। और वो मतलब उनका हाल 10 दिन में ऐसा हो गया था कि उन्होंने अपनी ही फैमिली के लोगों से बातचीत करना छोड़ दिया था। वो सिर्फ़ खोई-खोई रहती थी, परेशान रहती थी। तो अब अब वक़्त था फैमिली को सोचने का कि अब हम क्या करें क्योंकि डॉक्टर्स के पास कोई इसका रिज़ल्ट नहीं मतलब कुछ वो नहीं है कि हम क्या इसके लिए अ, दवाई दें क्योंकि डॉक्टर्स तो ये कह रहे हैं कि नॉर्मल है और इसका हम नहीं कह सकते हैं। पंडित जी कह रहे हैं कि इनको झाड़ा लगवाओ, झाड़ा भी दिल्ली में मतलब अ, आए, लगवाया, सब किया। जैसे यहीं पे क्योंकि उनकी कज़न थी, तो कज़न वगैरह के साथ शेयर किया। तो उसके बाद किसी ने ये बताया कि आप मेहंदीपुर बालाजी लेके जाओ। अब हम सब ये बात जानते हैं कि मेहंदीपुर बालाजी सिर्फ़ और सिर्फ़ मतलब डेडिकेटेड है हनुमान जी के लिए और वहाँ पर अगर आपके ऊपर मतलब बहुत ज़्यादा ऊपरी साया है या कोई मतलब संकट आ पड़ा है, भारी शक्ति ने आपको जकड़ लिया है, तो वहाँ से इन सब चीज़ों को हटाया जाता है। लोगों की सलाह क्योंकि देखो हर कोई उतना नहीं जानता है, तो उनकी फैमिली मानती थी, हिंदू फैमिली थी और जानती थी कि अगर ऐसा कुछ है तो हमें हनुमान मंदिर में तुरंत उनको लेके जाना चाहिए। तो फैमिली की सूझबूझ ने और मतलब वो उनको मेहंदीपुर बालाजी लेके जाते हैं, 1-2 झाड़े में ही उनको इतना असर पड़ा कि आज के टाइम में वो नॉर्मल ज़िंदगी जी रही है। तो ऐसे ही चमत्कार हमारे साथ होते रहते हैं जो कि हमें ये चीज़ प्रूव करते हैं कि हनुमान जी चिरंजीवी हैं और आपने शायद बहुत सारे ग्रंथों में सुना और पढ़ा भी होगा कि जब राम भगवान राम जी और भगवान कृष्ण जी का जो कार्य था पूरा हुआ तो वो अपने-अपने लोकों में चली गए।
लेकिन हनुमान जी को वो आशीर्वाद देके गए थे कि आप चिरंजीवी रहेंगे और धरती वासियों का कल्याण करेंगे। तो समय आने पर वो अपने भक्तों के लिए आ खड़े होते हैं और जो ऐसी ऐसी कहानियाँ सुनने के लिए इंटरेस्टेड है वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। जय श्री राम।